रेकॉर्ड ब्रेकिंग यह हुई है कि अब तक कि जितने व्रश्टाचारियों के यहां से कैश पकड़े गए, तो सबसे अधिक कैश जो है, वो साहु जी के यहां से पकड़ा गया, जिसका अमाउंट, आपको पता ने, खुशी होगी या दुख होगा, मैं तो कहूंगी गु के रूप में पड़ा हो, तो खुशी तो नहीं होती, और गुसा जरूर आता है, क्योंकि जितनी आप समझ रखते हैं, उस समझ से आपको यह भी पता चलता है कि किस प्रकार से पीडी दर पीडी ब्रश्टाचार कॉंग्रेसियों ने फैलाने का काम किया है, गांधी जी की फोटो छाप दी, नामकरन गांधी कर लिया, नोट अपने खाते में जमा कर लिया, और यही सिलसला जो है, वो सामने आया है अभी जो कुछ चीजें पकड़ी गई खास तोर पे धीरज साहु के यहां से, और उन्होंने अपनी साहुकारितर का परिचे दिलाया कि कॉंग्रे एक व्यक्ति के पास, दस जगा पर अगर रेड हुई, जिसमें महनत के साथ काम किया, तीन सो करोड रुपया सिरफ एक नेता के पास निकलता है, और गिंती बाकी है, तो आप सोची कि पूरी कॉंग्रेस ने, जो इतने ब्रश नेता है, अगर उनको एक जगा डाल दिया जा तो कितने ही नोट निकलेंगे, और लगातार जो भांडा फोड हुआ है, उसके मताबिक, आप देख लीजे कि इन्होंने पहले दोसों तक की हिसाब चल रही थी, लेकिन अभी ED, IT, CBI, इन लोगों के जो कारेकरम बने, उसमें इसको पिल्कुल टॉप सीक्रेट रखा गया, ताकि ये बात आखरी मिनिट तक उन अफसरों को भी ना पता चले, एक भारी संख्या में अफसरों को एक अठा करके ये रेट की गई, टॉप सीक्रेसी मेंटेम की गई, जिसकी वजह से ये काम जो है, उसको अंजाम मिल पाया, और इस में जो इनके प्रमुक कारियाले हैं, जो कि 30 किलोमेटर दूर बॉलांगीर से था, वहां 200 करोड बरामद हुए, ये धीरच साहू जो हैं, ये तीसरी बार के राज्यसभा के सांसद हैं, कॉंग्रेस पार्टी से, दो बार पहले चुनाव लड़ चुके हैं, दो बार हारे हैं, दो बार हारे वे व्यक्ति को तीन बार लगातार राज्यसभा का मेंबर ओफ पार्लिमेंट बनाया गया, और राहुल गांधी जी के काफी नस्दीक हैं, और वो तो जाहिर होता इस बात से कि सोन्या जी, राहुल जी, प्रियंका जी और मलिक आरजुन खडगे, सब ने चुप्पी साधी हुई है, मुह में के दही जमा हुई है, और यही कारण है कि भष्टाचार को लगातार पहलाने का काम, generations after generations, the tradition of corruption has been kept alive, and when you say the Congress family tree, it seems like family tree has branches made of corruption. Stay with the Times of India for news breaks, analysis, interviews and events. We bring you stories from your neighborhood. and from across the globe as well. Subscribe to our YouTube channel, hit the like button and press the bell icon so you don't miss any of our videos.